मैं हूँ रंजय कुमार। चुनाव की घोषणा हो चुकी है और सभी पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है कि इस बार चुनाव में जो है बहुमत का आंकड़ा पार कर जाए और भारत में अपनी सरकार बनाए। चुनाव के इस महातंत्र महापर्व में पूरे विश्व की नज़र भारत के चुनाव पे है। अब की बार 400 पार का जो आंकड़ा है, जो नारा है, वो भाजपा सरकार ने दिया है और उसी तरह CONGRESS भी जो है बहुमत में सरकार बनाने का दावा कर रही है। लेकिन भारत एक इतना बड़ा जो चुनाव होने जा रहा है तो हाँ हर राज्य में जो है चुनाव का समीकरण बदल जाता है। इसी तरह महाराष्ट्र में भी जो है चुनाव की जो समीकरण हो काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प है। महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं और पिछली बार एनडीए ने यहाँ पे 41 सीटों पे जीत दर्ज की थी और इस बार भी उन्होंने मिशन 45 यानी कि मिशन 45 सीट का उन्हें जीतने का वो अपना दावा कर रहे हैं और इसके लिए उन्होंने लगातार अपनी ज़मीनी स्तर पर वो अपना काम कर रहे हैं। भाजपा जहाँ जहाँ भी चुनाव लड़ रही है वहाँ पे वो अपने छोटे छोटे दलों को अपने साथ लाने की कोशिश कर रही है। इसी पूरे प्रकरण में आज भाजपा ने जो है महाराष्ट्र के के नेता जो है, मनसे के नेता राज ठाकरे, उनके साथ अमित शाह की मुलाकात हुई है। अमित शाह का कहना है कि अगर राज ठाकरे आते हैं तो उन्हें मुंबई की सीट दी जाएगी, जहां पे वो अपने बेटे को चुनाव लड़ा सकते हैं। कहा जा रहा है कि मुंबई की सीट पे जो है उद्धव ठाकरे गुट का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव है, इसीलिए जो है राज ठाकरे चाहते हैं कि वहां पर जो है उनके बेटे अमित ठाकरे को चुनाव लड़ाया जाए। दूसरी तरफ मनसे यह भी कह रही है कि हमें शिरडी की सीट भी दी जाए। महाराष्ट्र में जो सीटों का जो समीकरण है वो काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प है। महाराष्ट्र में एनसीपी में दो धड़े हैं, अजीत पवार गुट और शरद पवार गुट। एनसीपी में जहां अजीत पवार गुट भाजपा के साथ है, ठीक वहीं शरद पवार का गुट जो है वो CONGRESS के साथ है और शिवसेना उद्धव गुट जहां CONGRESS के साथ है और उसी प्रकार जो है एकनाथ शिंदे का जो गुट है वो भाजपा के साथ है। और इसी में जो है अगर राज ठाकरे का गुट अगर भाजपा के साथ आ जाता है तो वोटों का प्रतिशत कहीं ना कहीं उनके साइड बढ़ जाएगा और इसीलिए वो चाहते हैं कि वोटों का बिखराव कम से कम हो और हम जो अपनी सीटें 45 सीटों का जो उन्होंने जीतने का लक्ष्य रखा है, इसी कारण वो राज ठाकरे को अपनी ओर मिलाना चाहते हैं। बिहार से खबर आ रही है कि पप्पू यादव की जन विकास पार्टी को जो है वो CONGRESS में विलय हो गया है और पप्पू यादव हो सकता है कि CONGRESS से पूर्णिया की सीट से चुनाव लड़ेंगे और भाजपा जो है वहाँ पे चिराग पासवान को पाँच सीटें का पाँच सीटें दी है और पशुपति पारसनाथ को उन्होंने अपने इस कैंपेन से अलग कर दिया है, उन्हें एक भी सीट नहीं दी गई है। उपेंद्र कुशवाहा को एक सीट दिया गया है और दूसरी साइड जो है हम यानी कि जीतन राम की पार्टी को एक सीट दिया गया है।